नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Sangeeta's Pen में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रविवार व्रत कथा के विषय में। रविवार का दिन सूर्य देवता का दिन होता है। इस दिन सूर्य भगवान की पूजा की जाती है। वैसे तो हम सूर्य भगवान की पूजा हर सुबह करते हैं, लेकिन रविवार का जो दिन होता है स्पेशली सूर्य भगवान को समर्पित होता है। जीवन में सुख समृद्धि, धन संपत्ति और शत्रुओं से सुरक्षा के लिए रविवार के व्रत को सब सबसे अच्छा और सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। रविवार का व्रत करने या कथा सुनने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। मान सम्मान, धन, यश इत्यादि में वृद्धि होती है। अगर बात करें कि रविवार के व्रत के पूजन कैसे करें, कितने रविवार लें, क्या करें, तो तो आप रविवार का व्रत एक वर्ष तक भी ले सकते हैं, या फिर आप काउंट करके तीस रविवारों तक या फिर बारह रविवारों तक, जितने ज़्यादा आप अपने विशेष करेंगे, जितनी जल्दी आप अपने विश को पूरा करना चाहते हैं उस हिसाब से इन व्रतों को आप गिन कर भी ले सकते हैं। तीस रविवार, बारह रविवार या फिर एक साल तक पूरा आप इन व्रतों को कर सकते हैं। रविवार को सूर्योदय से पूर्व बिस्तर से उठ जाएं, स्वच्छ हो जाएं, शौच इत्यादि करके स्नान करके आप उस दिन लाल रंग के वस्त्र पहने। उसके बाद घर को स्वच्छ करें, घर में झाड़ू पोछा इत्यादि कर लें और भगवान सूर्यदेव की एक मूर्ति या फिर चित्र जो भी आपसे बन सके उसे अपने मंदिर में स्थापित करें। इसके बाद विधि विधान से पुष्प, दूध, फल इत्यादि और अक्षत, चंदन, कुमकुम, रोली ये सभी भगवान सूर्यदेव को अर्पित करें। और सूर्यदेव को एक लोटा, जो तांबे का लोटा होता है, उसमें जल भरें, उसमें रोली डालें और लाल रंग के पुष्प, गुलाब के पुष्प या फिर अगर आप पर रोली है तो रोली भी डाल सकते हैं। लाल रंग के पुष्प नहीं है तो आप रोली डालकर ही सूर्यदेव को जल अर्पित करें। और ओम सूर्याय नमः, ओम भानवे नमः मंत्रों का जाप करते हुए जल अर्पित करें। कई लोग जल अर्पित करते समय गायत्री मंत्र का उपयोग भी करते हैं। आप चाहे तो सूर्य को जल अर्पित करते समय गायत्री मंत्र भी बोल सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा फल देता है। पूजा के बाद आप व्रत कथा सुने, व्रत कथा सुनने के बाद आप आरती करें और जब आपकी आरती संपूर्ण हो जाए उसके बाद सूर्य भगवान का स्मरण करते हुए ओम ह्रां ह्रीं रोष सूर्याय नमः इस मंत्र का जाप आप बारह बार या पांच बार या फिर तीन माला जाप करें, यानी कि एक सौ आठ दानों की जो माला होती है उसको लेकर आप उस माला को तीन बार जाप कर सकते हैं, पांच बार भी जाप कर सकते हैं और बारह बार भी। या फिर आप हर दिन इस तरीके से एक एक माला का जाप भी कर सकते हैं। जैसी भी आपकी सब सुविधा हो या जैसा आपके पास समय हो उस हिसाब से इस जाप को करें। जप के पश्चात शुद्ध जल, चंदन, अक्षत, लाल पुष्प और दुर्वा इत्यादि से सूर्यदेव को अर्घ्य दें। आप पहले भी अर्घ्य दे सकते हैं पूजा प्रारंभ करने से पहले भी, और पूजा के पश्चात जब आपकी पूजा कथा सब पूर्ण हो जाए उसके बाद भी आप सूर्यदेव को अर्घ्य दे सकते हैं। ये आप पर निर्भर करता है कि आप किस समय सूर्य देवता को अर्घ्य दें। सात्विक भोजन और फलाहार करें। भोजन में गेहूं की रोटी, दलिया, दूध, दही, घी और चीनी खाएं। रविवार के दिन नमक नहीं खाया जाता है। जैसे गुरुवार और शनिवार, मंगलवार ऐसे बहुत से व्रत हैं जिनमें नमक का उपयोग नहीं किया जाता। उसी तरीके से रविवार के व्रत के दिन भी नमक का उपयोग नहीं करना चाहिए।
या फिर आप किसी ज्योतिष या पंडित से पूछ कर भी, कई लोग नमक का उपयोग करते हैं या कई लोगों के लिए बहुत ज़रूरी होता है नमकीन खाना खाना, वो मीठा खाना अवॉइड करते हैं, तो आप अपने पंडित जी से ये बात पूछ सकते हैं। इसमें ये होता है कि पहला व्रत आपने जिस प्रकार से किया है वैसे ही आपको सारे व्रत लेने होते हैं, तो आप अपने पंडित जी से इस बारे में बात कर लें। तो ये थे सूर्य देवता यानी कि रविवार के व्रत कथा के नियम और किस प्रकार से हम व्रत प्रारंभ करें इस विषय में। अब बात करते हैं कि रविवार की पौराणिक कथा क्या है। प्राचीन काल में एक बुढ़िया थी, वह नियमित रूप से सूर्य भगवान यानी कि रविवार का व्रत रखती थी। रविवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर बुढ़िया स्नान आदि से निर्वृत्त होकर घर के आंगन को गौ के गोबर से लीपती थी। उसके बाद सूर्य भगवान की पूजा करते हुए रविवार व्रत कथा सुनकर सूर्य भगवान को भोग लगाकर दिन में एक ही समय वो भोजन करती थी। सूर्य भगवान की अनुकंपा से, सूर्य भगवान की कृपा से बुढ़िया को किसी भी प्रकार की कोई चिंता या कष्ट नहीं था। धीरे धीरे उसके घर में धन धान्य का भंडार बढ़ने लगा। उस बुढ़िया को सुखी होते देख उसकी पड़ोसन उससे जलने लगी, क्योंकि बुढ़िया जो थी वो गाय का गोबर उसी महिला से अपने पड़ोसन से लाया करती थी। उस पड़ोसन की गाय आंगन में बंधी रहती थी तो उसी से अपना घर लीपने के लिए गोबर लाती थी। पड़ोसन ने कुछ सोचकर अपनी गाय को धीरे धीरे अपने घर के अंदर गौशाला में बांधना शुरू कर दिया। रविवार को गोबर न मिलने से एक बार ऐसा हुआ कि बुढ़िया को गाय बाहर नहीं दिखी तो उसे गोबर नहीं मिला, तो वो परेशान हो गई और उसने सूर्य भगवान को भोग नहीं लगाया, क्योंकि घर आंगन लीप नहीं सकी। इस प्रकार वो पूरे दिन भूखी रहती, सूर्य भगवान को भी भोग नहीं लगाती और स्वयं भी भोजन नहीं करती। सूर्यास्त होने पर बुढ़िया भूखी प्यासी ही सो जाती है। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व उस बुढ़िया की आँख खुली तो वह अपने आंगन में देखती कि एक सुंदर गाय अपने बछड़े के साथ आंगन में खड़ी है, बंधी है खूंटे से। गाय को आंगन में बंधा देकर वो उसे जल्दी से चारा खिलाती है। पड़ोसन ने उस बुढ़िया के आंगन में सुंदर बंधी हुई गाय और बछड़े को देखा तो वो उसे और अधिक जलने लगी। पड़ोसन ने देखा कि सुंदर गाय जो बुढ़िया के आंगन में बंधी वो गोबर के स्थान पर सोने का गोबर कर रही है, तो इससे उस पड़ोसन की आंखें फटी की फटी रह गई। उसने देखा कि पड़ोसन आसपास नहीं है तो तुरंत जाकर उस सोने के गोबर को उठा लाई, उसके जगह पर अपनी गाय का गोबर रखा है। सोने के गोबर से पड़ोसन कुछ दिनों में धनवान हो गई। गाय प्रतिदिन सूर्योदय से पूर्व सोने का गोबर करती और बुढ़िया के उठने से पहले ही उसकी पड़ोसन उस गोबर को उठा लाती। बहुत दिनों तक बुढ़िया को सोने के गोबर के बारे में कुछ पता ही नहीं चला। बुढ़िया पहले की तरह हर रविवार को भगवान सूर्यदेव का व्रत करती और कथा सुनती, जैसा नियमित करती थी उसी प्रकार से ये सारे कार्य बुढ़िया का चला था। लेकिन एक दिन सूर्य भगवान उसके पड़ोसन को देखकर तेज आंधी चला देते हैं, जिससे आंधी का प्रकोप देखकर बुढ़िया अपनी गाय को घर के अंदर गौशाला में बांधना शुरू करती है। और सुबह उठकर उसने देखा कि गाय ने सोने का गोबर किया तो आश्चर्यचकित हो जाती है। उस दिन के बाद बुढ़िया।
गाय को घर के भीतर ही बांधने लगी। इससे जो पड़ोसन थी वो और अधिक परेशान हो गया, बुरी तरीके से जल भुनकर राख हो गई। उसने अपने पति को समझा बुझाकर नगर के राजा के पास भेजा। सुंदर गाय को देखकर राजा भी बहुत खुश हुआ। सुबह जब राजा ने सोने का गोबर देखा तो वो आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा उसका। उधर सूर्य भगवान को भूखी प्यासी बुढ़िया को इस तरह प्रार्थना करते हुए देख वो बहुत परेशान हुआ, क्योंकि गाय जो थी वो राजा ने अपने महल में मंगवा ली थी। अब बुढ़िया के घर पर गाय तो थी नहीं, और बुढ़िया जैसे उसने पहले किया था बिना भगवान को भूख लगाए भूखी प्यासी खुद भी सो गई। बुढ़िया की यह दशा देखकर भगवान सूर्यदेव राजा के स्वप्न में गए और राजा से कहा, राजन, बुढ़िया की गाय और बछड़ा तुरंत लौटा दो, नहीं तो तुम पर बहुत सारी विपत्तियों का पहाड़ टूटेगा, तुम्हारा महल नष्ट हो जाएगा। सूर्य भगवान को स्वप्न में बुरी तरह इस प्रकार से कहते हुए देखकर राजा भयभीत हो गया। उसने प्रातःकाल उठते ही गाय और बछड़ा बुढ़िया को लौटा दिया। साथ ही राजा ने बुढ़िया से क्षमा मांगी और बुढ़िया को बहुत सा धन देकर अपनी गलतियों का पश्चाताप किया। राजा ने पड़ोसन और उसके पति को इसमें उसकी इस दुष्टता के लिए दंड दिया। फिर राजा ने पूरे राज्य में घोषणा कराई कि सभी स्त्री पुरुष रविवार का व्रत करें। रविवार का व्रत करने से सभी लोगों के घर में धन धान्य के भंडार भरे रहेंगे और भगवान सूर्यदेव की कृपा उन पर बनी रहेगी, हमेशा खुशहाली बनी रहेगी। किसी भी व्यक्ति के घर में धन संपदा सुख समृद्धि की कमी नहीं होगी, हमेशा खुशहाली बनी रहेगी, हर किसी के जीवन में सुख समृद्धि बनी रहेगी। तो ये थी आज के दिन की कथा, आज का वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को इसी तरह की जानकारी के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर आप किसी भी विषय में और ज़्यादा डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप मेरे ब्लॉग Sangeeta's Pen dot com पर विजिट करें, वहाँ पर आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी। साथ ही कमेंट करके अपनी राय दें। Thank you for watching.